Hey guys, welcome back again to our fresh video. तो फ्रेंड्स, जैसा कि अब बोर्ड एग्जाम के रिजल्ट्स आने वाले हैं, अब काफ़ी सारी यूनिवर्सिटीज़ अपने एप्लीकेशन फॉर्म जारी कर रही है। तो इसी बीच IPU यूनिवर्सिटी, जो कि काफ़ी पॉपुलर यूनिवर्सिटी है, जो कि काफ़ी सारे कोर्सेज़ कराती है, तो उसके भी अभी एप्लीकेशन फॉर्म्स रिलीज़ हो चुके हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि IPU यूनिवर्सिटी कैसे कौन कौन से कोर्सेज़ कराती है और आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं उन कोर्सेज़ के लिए। पूरा मैं आपको शॉर्ट में ये सारे प्रोसेस बताने वाला हूँ, और तो और इसमें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो सारी चीज़ें भी आपको साथ में बताने वाला हूँ। वीडियो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है, वीडियो को लाइक करें एंड कंप्लीट ज़रूर देखें। तो फ्रेंड, ज़्यादा समय नहीं वेस्ट करते हुए मैं, जैसा कि आप देख सकते हैं, IPU की ऑफिशियल वेबसाइट पे आ चुका हूँ एंड आप यहाँ पर देख सकते हैं लेफ्ट साइड में एडमिशन 21-22 का यहाँ पर ये आ चुका है नोटिस, ठीक है। तो ये तो आपका एडमिशन ब्रोचर है जो कि मैंने डाउनलोड कर, कर रखा है, वो मैं आपको अभी शॉर्ट में बताऊँगा। तो जैसा कि आप देख सकते हैं इस टाइप का ये वाउचर है एंड इसमें काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट बातें बोली गई है, ठीक है। तो ये 209 पेज का है, तो मैं इसमें से आपको जो कि आपके एडमिशन के लिए काफ़ी ज़रूरी बातें हैं वो सारी मैं अभी थोड़ी देर में आपको बताऊंगा। एंड फ्रेंड्स, अब आपको अगर रजिस्ट्रेशन करना है तो आप देख सकते हैं यहाँ पर अप्लाई ऑनलाइन का ऑप्शन आ रहा है, ठीक है। तो आपको अप्लाई ऑनलाइन पे क्लिक करना है। तो आप जैसे कि देख सकते हैं अब ये एडमिशन वाली जो वेबसाइट है IPU की वो खुल चुकी है, ठीक है। तो जो एडमिशन वोचर है आप यहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं, और फिर अगर आपने एडमिशन वोचर डाउनलोड कर लिया एंड उसको रीड कर लिया है, उसके बाद में आपको यहाँ पर registration 21 का ऑप्शन आ रहा है, ठीक है। तो आपको इस पर क्लिक करना है। तो अब ये IPU की जो, तो अभी तो ये वेबसाइट वर्क कर रही है, तो आप जैसा कि देख सकते हैं इस पर यहाँ पर अगर आपने ऑलरेडी रजिस्ट्रेशन कर रखा है तो आपको यहाँ पर अपनी डिटेल्स डाल के लॉग साइन इन कर सकते हैं। अगर आप न्यू रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं तो यहाँ पर न्यू कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो उसके बाद में आपको जैसे कि आप फिर आपका इस टाइप का पेज खुल जाएगा। इसमें आपको अपनी बेसिक डिटेल्स डालनी है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं पहला आपका नेम हो गया, फिर आपका जैसे जो अगर आप इंडिया से हैं तो जो आपका कोड हो गया, जैसे 91 होता है इंडिया का तो 91 आपका ये कोड हो गया, एंड फिर आपका मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी, ठीक है। और उसके बाद में जो आपका ये जो यूज़र आईडी एंड पासवर्ड है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर यूज़र आईडी आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कर सकते हैं कुछ भी, एंड पासवर्ड भी आप अपने हिसाब से कुछ भी चूज़ कर सकते हैं। तो मैं अभी आपको ये दिखाता हूँ जल्दी से करके। तो फ्रेंड्स, मैंने सैंपल के तौर में यहाँ डिटेल्स फिल कर दी है, आपको अपनी एक्यूरेट जो डिटेल्स है वो फिल करनी है, ठीक है। तो अब जैसे ही आप सबमिट कर देंगे उसके बाद में ये आपको पूछेगा कि आपकी जो डिटेल्स है वो ये आ, मतलब वेरीफाई करेगा। तो उसके बाद में आप यहाँ पर फाइनल सबमिट कर सकते हैं। अब फाइनल सबमिट करने के बाद में आपका जो यूज़र आईडी एंड जो आपका पासवर्ड है वो आपको याद रखना है, एंड आगे का जो आप साइन इन करेंगे तो वो उसमें आपको हेल्प उस उस चीज़ की मिलेगी, ठीक है। तो ये मैंने अपना आइडिया से बना ली थी एक, एंड फिर आपको आप यहाँ पर देख सकते हैं रजिस्ट्रेशन के बाद फिर आपको साइन अप करना है अपना जो आपकी यूज़र आईडी एंड पासवर्ड की हेल्प से, ठीक है। तो आप जैसे ही साइन अप कर लेंगे उसके बाद में उसके बाद आपका इस टाइप का इंटरफेस खुल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से आपको अपनी एप्लीकेशन कंटिन्यू करनी है एंड आप एक ही बार में आप मतलब काफ़ी सारे कोर्सेज़ के लिए अप्लाई कर सकते हैं, रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। जैसे इसमें काफ़ी सारी कोर्सेज है, फॉर एग्जांपल अगर आप btech के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो btech के लिए भी इसी में कर सकते हैं एंड साथ ही में अगर आप बीसीए के लिए भी अप्लाई करना चाहते हैं तो बीसीए के लिए भी आप इसी में कर सकते हैं, ठीक है। तो इसके बाद में आपको बाकी के स्टेप्स कंप्लीट करने हैं, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं। पहला तो आपका ये व्यू रजिस्ट्रेशन डिटेल्स जो कि आप देख सकते हैं एंड सेकंड यहाँ पर जो आपका पर्सनल डिटेल्स है ये आपको डालना पड़ेगा। तो इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो उसके बाद आपका एड्रेस वगैरह जो भी होता है उस टाइप की जो चीज़ें हैं आपसे वो कंप्लीट करने के लिए बोला जाएगा, ठीक है। तो आप ये सारी डिटेल्स अपनी भर सकते हैं। ये सारी डिटेल्स भरने के बाद मैं आपको सेव एंड नेक्स्ट में क्लिक करना है, ठीक है। तो सेव एंड नेक्स्ट में आप क्लिक करेंगे, उसके बाद में आप जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पर आपकी कॉन्टैक्ट डिटेल्स में जैसे एड्रेस वगैरह इस टाइप का फिल करने का ऑप्शन आएगा, ठीक है।
तो इसमें आपको एड्रेस वगैरह भरना है एंड अगले वाले में जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको अपनी फ़ोटोज़ वगैरह आपको अपलोड करनी पड़ेगी। पहले में आपको फ़ोटो आपकी हो गई एंड सेकंड में आपको डीओबी सर्टिफिकेट जो कि आपका टेंथ का पासिंग सर्टिफिकेट हो सकता है तो वो आपको यहाँ पर अपलोड करना पड़ेगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये सारा करने के बाद में आपकी जो प्रोफाइल है मतलब कि फिर आप अपने जो कोर्स है उसके लिए अप्लाई करने के लिए रेडी हो जाएगी आपकी प्रोफाइल, ठीक है। तो आप जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पर पर्सनल डिटेल एंड जो एड्रेस है आपको अपना पूरा करेक्ट भरना है, क्योंकि आपका जब ऑफलाइन काउंसलिंग होगी या फिर ऑनलाइन भी होगी तो आपको वो सारी चीज़ें वेरीफाई करेंगे, ठीक है। तो वो सारी चीज़ें आपको इसमें करेक्ट भरनी है। उसके बाद में फिर आप जिस भी कोर्स में आपको अप्लाई करना है तो वो आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो आप जैसे कि एग्जांपल के तौर पे मैं btech लेके चलता हूँ, तो यहाँ पर आप और आपको जो, जिस कोर्स में इंटरेस्टेड है एंड जिस कोर्स में आप अप्लाई करना चाहते हैं आप उस कोर्स में अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो जैसे मैंने अभी ये btech का खोल रखा है, तो इसमें जैसे ये जो फाइनल जैसे आप फ़ी पेमेंट कर देंगे उसके बाद में ही आपका ये जो प्रोसेस है वो कंटिन्यू होगा। तो मैंने जैसे अभी फ़ी पेमेंट नहीं करी है तो अभी यहाँ पर ये शो हो रहा है, ठीक है। तो उसके बाद में आपको पर्टिकुलर कॉलेज मतलब पर्टिकुलर जो आपका कोर्स है उसके लिए आपको और सारे और भी डिटेल्स मांगी जाएगी। जैसे आपका ये हो गया कैटेगरी हो गया आपका एंड आपका रिलीजन हो गया, अगर आप आर्मी से बिलोंग करते हैं मतलब डिफेंस बैकग्राउंड से करते हैं तो वो हो गया आपका, और फिर अगर आप जे एंड के माइग्रेंट है तो वो हो गया आपका, ठीक है। एंड आपका कोई कट मतलब कि विजिबल विजिबल मार्क या फिर आइडेंटिफिकेशन मार्क कुछ होता है तो वो आप यहाँ पर मार्क कर सकते हैं, ठीक है। तो उसके बाद में
और उसी तरह अगर आप दूसरे कोर्स में अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आप सेम प्रोसेस फॉलो करके दूसरे कोर्स में भी अप्लाई कर सकते हैं। तो अब मैं ये जो आपका नोटिस है इसको भी मैं आपको शॉर्ट में बता देता हूँ। तो इसमें जो फर्स्ट आपकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आता है जो कि आप अप्लाई करने से पहले आपको जानना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। तो इसमें जो मैक्सिमम कोर्सेज हैं उसमें आपका मतलब कि फिफ्टी परसेंट का जो क्राइटेरिया है वो फॉलो किया गया है। तो उसमें आपके जैसे ट्वेल्थ में फिफ्टी परसेंट एंड अबव होने चाहिए।
जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पर बी आर के लिए यहाँ पर दे रखा है आपका जो आप नेशनल लेवल टेस्ट के थ्रू इसमें आपका होता है एडमिशन। तो ये एन ए टी ए का जो एग्ज़ाम होता है वो आप उसमें आपको अप्लाई करना होता है, ठीक है। और इसमें फिफ्टी परसेंट आपका एन ए टी ए का वेटेज रहेगा एंड फिफ्टी परसेंट आपका ट्वेल्थ का जो वो होता है, ट्वेल्थ का, ट्वेल्थ क्लास का वेटेज रहेगा, ठीक है। तो इसी तरीके से आप दूसरे कोर्सेज का भी देख सकते हैं। तो अब मैं आपको btech का बता देता हूँ। तो btech में भी आप देख सकते हैं इसमें आपको ट्वेल्थ पास रहना चाहिए, जो कि आपका जो सी बी एस ई का जो सिलेबस होता है उसमें, ठीक है। एंड फिफ्टी फाइव परसेंट आपका इसमें दे रखा है, तो फिफ्टी फाइव परसेंट आपका फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड मैथ्स में होना चाहिए। एंड उसके साथ साथ में आप इंग्लिश में आपका एक सब्जेक्ट होना चाहिए इंग्लिश। एंड उसके बाद में आप यहाँ देख सकते हैं कि जो जेईई मेंस का पेपर वन है उसमें आपकी रैंक आनी चाहिए। तो ये इसका क्राइटेरिया है जेईई मेंस मतलब btech का। एंड इसी तरीके से आप जिस भी कोर्स में इंटरेस्टेड हैं तो उस कोर्स के बारे में आप इसमें देख सकते हैं, ठीक है। तो इसकी मैं लिंक आपको प्रोवाइड कर दूंगा डिस्क्रिप्शन में। फिर इसमें नीचे जाके आप देख सकते हैं फ़ी स्ट्रक्चर भी दे रखा है कॉलेजेस का। तो इसके लिए मैं सेपरेट वीडियो बना दूंगा, ये वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी अगर मैं डिटेल्स में बात करने, अगर आपको सारी चीज़ें बताने गया तो। और फ्रेंड्स इसमें आपको ये भी पता होना चाहिए कि जो आपका इसमें दिल्ली एंड आउटसाइड दिल्ली का भी क्राइटेरिया रहता है। तो 85% जो सीट्स होती है वो दिल्ली के स्टूडेंट्स के लिए रहती है। तो दिल्ली के वो स्टूडेंट्स होते हैं जिन्होंने अपनी जो ट्वेल्थ क्लास है वो दिल्ली से करी होती है, एंड जो आउटसाइड दिल्ली वाले हैं वो अदर देन दिल्ली से उनकी ट्वेल्थ क्लास होती है। तो वो इस बात का भी आपको ध्यान रखना है। फिर जो फॉर्म के नीचे आपके अलग-अलग टाइप के जो सर्टिफिकेट्स होते हैं, जैसे आपका मेडिकल सर्टिफिकेट हो गया, एंड अगर आप डिफेंस बैकग्राउंड से हैं तो डिफेंस सर्टिफिकेट हो गया। इस टाइप के जो सर्टिफिकेट्स है ये आपको इस फॉर्म के नीचे मिल जाएंगे। लास्ट के जो बीस तीस पेज है उनमें ये सर्टिफिकेट्स आपको मिलेंगे। और फ्रेंड्स अब मैं आपको जो इसके सी ई टी होते हैं IPU के, तो उसके जो सेंटर्स है वो भी काफ़ी लिमिटेड जगह पे ही रखे गए हैं। जैसे आप देख सकते हैं पहला आपका दिल्ली हो गया, चंडीगढ़, चेन्नई, गुवाहाटी, जयपुर, लखनऊ, मुंबई एंड नवी मुंबई, ठीक है। तो ये इसके जो सी ई टी के सेंटर्स दे रखे हैं। अब मैं आपको इसके फॉर्म के बारे में बताता हूँ। जो आपके फॉर्म की फ़ीस होने वाली है वो आपकी बारह सौ रुपये यहाँ पर इनने मेंशन कर रखा है। और जो आपका फॉर्म है वो आठ तारीख से लेके आठ जून से लेके पंद्रह जुलाई के बीच में भरे जा सकेंगे, ठीक है। तो ये इसके फॉर्म के बारे में बात थी। एंड इन्होंने जो ये इंपॉर्टेंट डेट्स वगैरह के बारे में बता रखा है। और नीचे इनने जैसे कौन कौन से जो कोर्सेज हैं उनमें कैसे एडमिशन होता है, कि कौन कौन से कोर्स में आपके आ, क्या कहते हैं कि जो आपके सी ई टी कंडक्ट कराए जाएंगे और कौन कौन से कोर्सेज में आपके जो नेशनल लेवल टेस्ट के बेसिस पे आपके एडमिशन कराए जाएंगे, वो सारे इनने इसमें डिटेल्स में लिख रखे हैं। तो मैं इसकी जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप वहां से जाके इसको एक बार पूरे को रीड आउट ज़रूर करें। एंड कुछ आपका डाउट रहते तो आप कमेंट्स में पूछें, क्योंकि लास्ट ईयर भी मैंने IPU के जो स्टूडेंट्स हैं उनकी हेल्प की थी एडमिशन में। एंड इस ईयर भी मैं चाहता हूँ कि अगर आपका कुछ डाउट रहता है तो आप पूछ सकते हैं। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही। Take care and bye bye.